उन्नाव के सर्वोदे नगर में इस्थित एक इलक्ट्रॉनिक दुकान पर वीती देर राथ सौर्ट सर्किट से आग लग गई जिसे दुकान में रखे इलक्ट्रॉनिक उपकरण जलकर खाक हो गए आपको बता दे कि आग की लप्टे देकर आसपास के मौजूद लोगों में अफरातफरी मच गई वही आग बुझाने का प्रयास भी किया गया लेकिन सफलता नहीं मिली वही सूचना पर पहुची दमकल ने आग पर काबू पाया आपको बता दे कि फोर्ड लेन इस्थित गौरव गेस्ट हाउस के पीछे मरीज दिछित अंबिका पूरव निवासी की माव पारवती इलक्टोनिक नाम की दुकान है जहां बीती देर रात दस बचे के बाद सौट सरकिट से दुकान में आग लग गई दुकान के बाहर धुआ निकलता दे कासफास के लोगों में आग की सूचना हुई वही थोड़ी देर बाद आग की लफटे निकलने लगी और इस्थानी लोगों ने बाटियों से पानी भर कर आग बुझाने का प्रयास किया लेकिन बाद में समर सेवल का उपयोग भी किया गया लेकिन कुछ भी सफलता हाथ नहीं लगी जिसके बाद दुकल और गंगगहर्ट कोतवाली पुलिस को जानकारी दी गई वही आग की सूचना पर अगनी समन अधिकारी फायर कारी के साथ मौके पर पहुचे काफी मसकत के बाद आप पर फाबू पाया गया यूरी रिपोर्ट आई टियन